Hello students, welcome to English Online. तो आज हम करेंगे नाइन्थ क्लास की बुक मोमेंट्स के सेकंड चैप्टर को, जिसका टाइटल है the adventures of Toto, written by Ruskin Bond. तो राइटर हमसे पूछता है, क्या आपने कभी बेबी मंकी को पेट के रूप में रखा है? Toto is a baby monkey. Let's find out. अब पता लगाते हैं कि क्या वो मिस्चीवस है, शरारती है, या फिर डोसाइल है, या फिर इजीली कंट्रोल में आ जाता है। अब हम इस लेसन को पढ़ते हैं। मेरे ग्रैंडफादर ने टोटो को खरीदा एक टोंगा ड्राइवर से पाँच रुपए में। टोंगा ड्राइवर हम किसको बोलते हैं? जो अब आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये टोंगा होता है और इसके चलाने वाले को हम ड्राइवर बोलते हैं। मतलब मेरे ग्रैंडफादर ने पाँच रुपए में टोटो को खरीदा टोंगा ड्राइवर। जो टोंगा ड्राइवर था वो उस छोटे से रेड मंकी को बांध कर रखता था फीडिंग ट्रॉफ के साथ। फीडिंग ट्रॉफ हम किसको बोलते हैं? जिसमें एनिमल्स खाना खाते हैं या फिर पानी पीते हैं। वो ऐसा होता है जैसा कि इस पिक्चर में दिखाया गया है। और जो मंकी था वो आउट ऑफ प्लेस लगता था। मेरे ग्रैंडफादर को वहां पर अच्छा नहीं लगता था, तो ग्रैंडफादर ने फैसला लिया कि वो उस मंकी को अपने छोटे से प्राइवेट जू में ऐड करेंगे। इससे हमें पता चलता है कि नरेटर के ग्रैंडफादर का एक प्राइवेट जू था। Toto was a pretty monkey. Toto एक प्रिटी मंकी था, सुंदर मंकी था। उसकी आंखें चमकती थीं उसकी गहरी आईब्रोज के नीचे, और उसके जो टीथ थे, उसके जो दांत थे, वो प्योरली वाइट थे, मोतियों जैसे वाइट कलर के थे। और वो अक्सर डिस्प्ले करके स्माइल में डरा दिया करता था एल्डरली एंग्लो इंडियन लेडीज को, जो थोड़ी ज़्यादा एज की एंग्लो इंडियन लेडीज होती। एंग्लो इंडियन कौन लोग होते हैं? जिनके पेरेंट्स में से एक ब्रिटेन में से होता है और एक इंडिया में से होता है, तो उनको हम एंग्लो इंडियन कहते हैं। लेकिन जो टोटो था उसके जो हैंड्स थे वो बिल्कुल ड्राइड लगते थे, बिल्कुल सूखे हुए लगते थे, मानो कि उन्हें सुखाया गया हो धूप में काफी सालों तक। लेकिन फिर भी उसकी जो उंगलियां थी वो बहुत क्विक, बहुत तेज थी और शरारती थी। और उसकी जो टेल थी, उसकी जो पूंछ थी, उसकी गुड लुक्स में ऐड करती थी, मतलब उसकी सुंदरता को बढ़ाती थी। और जो नरेटर के ग्रैंडफादर थे वो विश्वास करते थे कि जो टेल होती है वो किसी की भी लुक को बढ़ा सकती है, किसी की भी सुंदरता को बढ़ा सकती है, किसी भी पर्सन की। वो ये बात मजाक में कहते थे। लेकिन जो टोटो की टेल थी वो सर्व करती थी उसकी थर्ड हैंड की तरह, उसके तीसरे हाथ की तरह भी काम करती थी। उसके तीसरे हाथ की तरह कैसे काम करती थी? वो इसको यूज करता था लटकने में, किसी भी ब्रांच से, पेड़ की ब्रांच से, शाखा से, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। और वो कैपेबल था, किसी भी चीज को उठा लेता था, स्कूप अप कर लेता था किसी भी खाने की चीज को जो उसके हाथों की पहुंच से बाहर हो, वो उसको अपनी पूंछ का यूज करके, टेल का यूज करके उस चीज को उठा लिया करता था। जो नरेटर की ग्रैंड मदर थी वो हमेशा गुस्सा करती थी जब भी ग्रैंडफादर कोई भी नया बर्ड या नया एनिमल लेकर आते थे। इसलिए ये फैसला लिया गया कि टोटो की जो प्रेजेंस है, कि जो हम टोटो को लेकर आए हैं उसे हम सीक्रेट ही रखेंगे जब तक कि ग्रैंड मदर, नरेटर की दादी, अच्छे मूड में नहीं हो, तब तक ये बात उससे छुपा कर रखी जाएगी। ग्रैंडफादर और मैंने, मतलब मेरे दादाजी ने और मैंने उसे एक छोटी सी अलमीरा में रख दिया, टोटो को, एक ऐसी अलमीरा जो बेडरूम की वॉल में बनी हुई थी, जहां पर उसे बांध दिया गया सिक्योरली, बड़े ही अच्छे ढंग से। ऐसा हमने सोचा था कि हमने उसे सिक्योरली बांध दिया है। एक वहां पर खूंटी जो दीवार में लगी हुई थी उसके साथ हमने टोटो को बांध दिया। कुछ घंटों बाद जब मेरे दादाजी, मेरे ग्रैंडफादर और मैं वापस आए टोटो को रिलीज करने के लिए, हमने क्या देखा कि जो दीवार थी जो हमने कवर कर रखी थी ऑर्नामेंटल पेपर के साथ, एक सजावटी पेपर के साथ जो ग्रैंडफादर ने ही चुना था, अब वो जो दीवार थी वो अनकवर हो चुकी थी, नेकेड हो चुकी थी और उसके नीचे का जो ब्रिक थी, ईंटें थी और प्लास्टर था वो नजर आ रहा था और जो खूंटी थी दीवार के अंदर उसे खींचकर सॉकेट से निकाल दिया गया था, उसे अलग कर दिया गया था। ये सब कुछ टोटो ने किया था। और नरेटर आगे क्या कहता है कि मेरे स्कूल का ब्लेजर जो वहां पर टंगा हुआ था उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए थे, वो टोटो ने कर दिए। मैंने सोचा कि जो ग्रैंडफादर हैं मेरे, मेरे दादाजी हैं, अब वो क्या कहेंगे, लेकिन जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने जरा भी चिंता नहीं की, वो तो बल्कि खुश नजर आए टोटो की इस परफॉर्मेंस को देखकर। उन्होंने कहा कि टोटो बहुत ही इंटेलिजेंट है, बहुत ही क्लेवर है। ग्रैंडफादर ने ऐसा कहा। अगर इसे टाइम मिल जाता तो मुझे पक्का विश्वास है कि उसने फटे हुए पीसीस से, जो ब्लेजर के फटे हुए पीसीस हैं, उससे एक रस्सी बना ली होती और बचकर निकल गया होता विंडो से। वो इतना इंटेलिजेंट है कि वो रस्सी बनाकर विंडो से निकल गया होता। उसकी जो प्रेजेंस थी वो घर में अभी भी सीक्रेट थी, अभी भी किसी को बताया नहीं गया था। टोटो को अब ट्रांसफर कर दिया गया, उसको वहां से ले जाया गया एक बड़े पिंजरे में जो सर्वेंट क्वार्टर में था। वहां पर ग्रैंडफादर के काफी सारे पेट्स थे और वो बड़े ही फ्रेंडली तरीके से रहते थे इकट्ठे। ग्रैंडफादर के पास एक टॉर्टोइज था, पेयर ऑफ रैबिट्स थे, मतलब दो रैबिट्स थे, एक पालतू गिलहरी थी, स्क्विरल थी और एक पेट गोट, एक बकरी थी। लेकिन मंकी क्या करता था, जो टोटो है वो क्या करता था, वो किसी को भी, अपने किसी भी कंपेनियन को, अपने किसी भी साथी को रात में सोने नहीं देता था। वो इतनी शरारतें करता था कि रात में किसी को सोने नहीं देता था। इसलिए जो मेरे ग्रैंडफादर थे, जिन्होंने देहरादून जाना था अगले दिन कलेक्ट करने के लिए, लेने के लिए अपनी पेंशन को, पेंशन हम किसे कहते हैं, जब कोई पर्सन नौकरी से रिटायर हो जाता है तो उसके बाद जो उसे मंथली पैसा मिलता है उसे हम पेंशन बोलते हैं। तो मेरे ग्रैंडफादर ने अपनी पेंशन लेने के लिए सहारनपुर जाना था। उन्होंने फैसला लिया कि वो टोटो को साथ लेकर जाएंगे, क्योंकि टोटो पीछे से नहीं तो बहुत शरारतें करेगा। अनफॉर्चुनेटली क्या था, मैं अपने ग्रैंडफादर के साथ अकम्पनी नहीं कर सका, मैं अपने ग्रैंडफादर के साथ नहीं जा सका उस ट्रिप पर। लेकिन उन्होंने मुझे सब कुछ बताया, जो भी उस ट्रिप में हुआ आकर उन्होंने बाद में मुझे सब कुछ बताया। एक बिग ब्लैक कलर का कैनवस का बैग प्रोवाइड किया गया टोटो के लिए, मतलब टोटो को उस बैग में ले जाया गया। बैग के बॉटम में कुछ स्ट्रॉ रख दिए गए, कुछ घास फूस डाल दिया गया। कुछ टाइम के लिए टोटो का वही नया घर बन गया। जब बैग को बंद किया गया, क्लोज किया गया, तो वहां से बचने का कोई रास्ता नहीं था। टोटो अपने हाथ भी बाहर नहीं निकाल सकता था ओपनिंग से, और कैनवस इतना स्ट्रोंग था उसके लिए कि वह उसको बाइट करके, काट कर अपना रास्ता नहीं बना सकता। जब उसने एफर्ट किए टोटो ने उससे बाहर निकलने के, उस बैग से बाहर निकलने के, तो उसका इफेक्ट क्या हुआ, जो बैग था थोड़ा रोल करने लगा, इधर उधर लुढ़कने लगा, फर्श के ऊपर, फ्लोर के ऊपर, और कभी-कभी हल्के हल्के बैग का जंप भी लग जाता था। जब वो जंप लगाने के अंदर से कोशिश करता था तो बैग ऐसा लगता था कि जैसे बैग जंप लगा रहा है एयर में, हवा में। तो इस एग्जीबिशन ने, इस चीज ने अट्रैक्ट कर दिया बहुत ज्यादा क्यूरियस क्राउड को, बहुत ज्यादा भीड़ को अट्रैक्ट किया ऑन लुकर्स की। लोग देखने लग गए कि ये क्या हो रहा है, बैग अपने आप कैसे हिल रहा है, कैसे जंप लगा रहा है। ये सब कुछ हुआ देहरादून के रेलवे प्लेटफॉर्म पर। टोटो उस बैग में ही रहा जब तक कि सहारनपुर नहीं पहुंच गए। लेकिन ग्रैंडफादर ने जब प्रोड्यूस की अपनी टिकट, अपनी टिकट दिखाई रेलवे के टर्न स्टाइल पर। टर्न स्टाइल हम किसे बोलते हैं, एक ये जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये इसलिए लगाया जाता है कि एक टाइम में एक ही पर्सन निकल सके। तो जब मेरे ग्रैंडफादर ने टिकट दिखाई तो टोटो ने अपना हेड बाहर निकाला, अपने सिर को बाहर निकाला बैग से, और टिकट कलेक्टर को, जो टिकट चेक करने वाला था, उसको एक वाइड ग्रिन दी, एक दांत निकालकर हंसी दिखाई अपनी, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। ऐसा ही टोटो ने किया। वो बेचारा जो टिकट कलेक्टर था वो एकदम हैरान हो गया, लेकिन उसमें बहुत ही प्रेजेंस ऑफ माइंड था और उसने ग्रैंडफादर को इरिटेट कर दिया, गुस्सा दिला दिया उस टिकट कलेक्टर ने। उसने कहा, सर आपके साथ डॉग है तो आपको इसके लिए भी पे करना पड़ेगा, जितनी इसकी टिकट लगती है आपको उतने पैसे देने पड़ेंगे। बेकार में, इन वेन होता है, बेकार में ही जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने क्या किया, टोटो को बैग से बाहर निकाला और बेकार में ही उन्होंने कोशिश की ये प्रूव करने की कि जो मंकी होता है वो क्वालिफाई नहीं करता डॉग की तरह, उसे आप डॉग नहीं मान सकते और उसे आप क्वाड्रापेड भी नहीं मान सकते, चार पांव वाला भी नहीं मान सकते, क्योंकि मंकी के दो हाथ और दो पांव होते हैं। लेकिन टोटो को क्लासीफाई कर दिया गया डॉग की तरह, उसे डॉग की कैटेगरी में ही डाल दिया गया टिकट कलेक्टर के द्वारा और थ्री रुपीज चार्ज किए गए मेरे ग्रैंडफादर से, ये मंकी का किराया था। उसके बाद जो मेरे ग्रैंडफादर थे उन्होंने अपना एक तरीके से रिवेंज लेने के लिए, बदला लेने के लिए अपने पॉकेट से एक टॉर्टोइस निकाला और उन्होंने टिकट कलेक्टर से कहा, मुझे इसके लिए कितना पे करना है, क्योंकि आप तो हर एनिमल के लिए चार्ज करते हैं। टिकट कलेक्टर ने नज़दीकी से ध्यान से देखा टॉर्टोइस को, उसको छुआ, उसको थोड़ा सा पुश किया अपनी फोर फिंगर्स के साथ और उन्होंने एक ऐसी स्माइल दी मेरे ग्रैंडफादर को, ऐसी स्माइल जैसे उसमें उस टिकट कलेक्टर की जीत हो गई हो, और कहा नो चार्ज, ये कोई डॉग नहीं है, इसे मैं डॉग नहीं मानता। जब टोटो को फाइनली एक्सेप्ट कर लिया गया मेरी ग्रैंड मदर के द्वारा भी, तो उसे एक कंफर्टेबल होम मिल गया स्टेबल में। स्टेबल हम किसे बोलते हैं? अस्तबल में। एक्चुअली में जहां पर घोड़े वगैरह बांधे जाते हैं। जहां पर उसका कंपेनियन कौन था, उसका साथी कौन था टोटो का? एक फैमिली डोंकी नाना। टोटो की जब फर्स्ट नाइट थी उस टेबल में, तो मेरे ग्रैंडफादर रात को वहां पर गए चेक करने के लिए कि वो कंफर्टेबल है या नहीं है। लेकिन मेरे ग्रैंडफादर सरप्राइज्ड हो गए, हैरान हो गए जब उन्होंने ये पाया कि जो नाना है बिना किसी रीजन के, रीजन का बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था, वो अपने हॉल्टर को खींच रही थी। हॉल्टर मीन्स स्ट्रैप, जो गले में डाल देते हैं स्ट्रैप, उसको वो खींच रही थी और कोशिश कर रही थी अपने सिर को उतना दूर रखने की जितना वो रख सके घास फूस से, बंडल ऑफ हे से, जो घास फूस का बंडल था उससे दूर रखने की कोशिश कर रही थी। ग्रैंडफादर ने एक स्लैप दिया, एक थप्पड़ लगाई उसके हॉन्चेस पर और उसने एक झटके से पीछे खींचा अपने आप को और उसके साथ टोटो भी आ गया, खिंचता हुआ टोटो भी आ गया। एक्चुअली में क्या हुआ था, टोटो ने पकड़ रखा था, जकड़ रखा था उसके लंबे लंबे कानों को अपने तेज दांतों में। मतलब वो इतना शरारती था कि उसने उसके कानों को पकड़ रखा था नाना के। टोटो और नाना कभी भी दोस्त नहीं बन सके। टोटो के लिए बहुत बड़ी ट्रीट होती थी जब कोल्ड विंटर इवनिंग में एक बड़ा सा गर्म पानी का बाउल उसे दिया जाता था उसके नहाने के लिए, जो ग्रैंड मदर दिया करती थी। वो बड़ी चालाकी से क्या करता था, जब उसे वो बाउल दिया जाता था तो पहले उसके टेम्परेचर को टेस्ट करता था कि पानी कितना गर्म है, इस चीज को वो चेक करता था अपने हाथ के साथ। फिर उसके बाद धीरे से वो उसमें पाँव रखता था नहाने के लिए। पहले एक पाँव रखता था, फिर दूसरा पाँव रखता था। उसने ऐसा करते हुए नरेटर को देखा था और उसको ही इमिटेट करता था, उसी की कॉपी करता था, उसी को नकल करता था। वो ऐसा करते रहता था जब तक कि पानी उसके नेक तक नहीं आ जाता था, नेक तक नहीं भर जाता था, गर्दन तक नहीं भर जाता था। एक बार जब वो कंफर्टेबल हो जाता था तो वो अपने साबुन को उठाता था अपने हाथों में या फिर अपने पाँव में और रब करता था, अपने को पूरी बॉडी पर रब करता था। जब पानी उसे लगता था कि ठंडा हो गया है, वो बाहर आ जाता था और भागता था जितनी तेजी से भाग सकता था और किचन में जाता था, किचन फायर के पास, ताकि वो अपने आप को ड्राई कर सके, सुखा सके। अगर कोई हंसता था टोटो की इस परफॉर्मेंस के ऊपर कोई हंसता था तो टोटो की जो फीलिंग थी वो हर्ट हो जाती थी और वो नहाने से मना कर देता था। एक दिन क्या हुआ, टोटो ने लगभग अपने आप को बॉईल ही कर लिया, अपने आप को उबाल ही लिया था, जिंदा ही अपने आप को उबाल लिया था। वो कैसे हुआ, एक बड़ी सी किचन की जो केटल थी उसे छोड़ा गया था आग के ऊपर ताकि उसमें पानी बॉईल हो सके, उबल सके चाय के लिए और टोटो के लिए। टोटो के पास और कुछ भी नहीं था करने के लिए, तो उसने क्या फैसला किया, उस केटल के लिड को हटा दिया, ढक्कन को हटा दिया और उसको पानी क्या लगा, वार्म लगा, सही लगा नहाने के लिए, वो उसमें चला गया। उसका जो हेड था वो ओपन केटल से बाहर निकला हुआ था। थोड़ी देर के लिए तो ये ठीक था जब तक कि पानी बॉईल होना स्टार्ट नहीं हुआ। जब पानी थोड़ा गर्म होना स्टार्ट हो गया, बॉईल होना स्टार्ट हो गया, तब टोटो ने अपने आप को ऊपर उठाया, थोड़ा सा ऊपर उठाया, लेकिन उसे ऐसा लगा कि बाहर कोल्ड है, तो वो फिर दोबारा से उसी केटल में बैठ गया। वो लगातार कंटिन्यू उछलता रहा ऊपर और नीचे कुछ टाइम तक, जब तक कि ग्रैंड मदर वहां पर नहीं पहुंच गई और उसने उसको बाहर नहीं खींच लिया। वो लगभग अपने आप को आधा बॉईल कर चुका था, उसकी स्किन से ऐसा लग रहा था, लेकिन ग्रैंड मदर ने उसे केटल से बाहर खींचकर बचा लिया। अगर कोई पार्ट किसी के ब्रेन में ऐसा होता है जो हमेशा शरारतों के प्रति डिवोटेड हो, तो वो वाला पार्ट, वो वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुका था टोटो में। वो हमेशा शरारतें करता रहता था, किन्हीं चीज़ों को वो फाड़ता रहता था, उनके टुकड़े टुकड़े कर देता था। जब मेरी कोई आंट टोटो के पास जाती थी तो वो पूरा एफर्ट करता था, पूरी कोशिश करता था उसकी ड्रेस को पकड़ने की और फाड़ कर उसमें होल करने की। एक दिन क्या हुआ, लंच टाइम में एक बहुत बड़ी प्लेट पुलाव की वो रखी गई डाइनिंग टेबल के सेंटर में। हमने जब रूम में एंटर किया तो हमने क्या देखा, टोटो क्या कर रहा था, खा रहा था, स्टफ कर रहा था राइस को अपने मुंह में। ग्रैंड मदर ये देखकर जोर से चिल्लाई और टोटो ने क्या किया, उसके ऊपर एक प्लेट उठाकर फेंक दी, ग्रैंड मदर के ऊपर प्लेट उठाकर फेंक दी। मेरी एक आंट वहां पर पहुंची और टोटो ने क्या किया, उसके ऊपर पानी से भरा हुआ गिलास उसके फेस पर फेंक दिया। जब ग्रैंडफादर वहां पर पहुंचे तो टोटो ने उठाया उस पुलाव की प्लेट को और वहां से बाहर निकल गया, विंडो से वहां से बाहर निकल गया। हमने उसको फिर कहाँ पाया, एक कटहल का पेड़ था, उसकी शाखाओं पर, ब्रांचेस पर वो बैठा हुआ था। जो डिश थी, जो प्लेट थी, अभी भी उसकी हाथ में थी, आर्म्स में थी। वो वहां पे पूरे आफ्टरनून बैठा रहा, धीरे धीरे वो राइस को खा रहा था और पक्का इरादा किए हुए था कि वो फिनिश करेगा, खत्म करेगा एक एक ग्रेन को, मतलब एक एक चावल को वो खा लेगा। उसके बाद उसने क्या किया, जब उसने फिनिश कर लिए राइस, ग्रैंड मदर को इरिटेट करने के लिए, चिढ़ाने के लिए, वो ग्रैंड मदर जो उसके ऊपर चिल्लाई थी, उसने क्या किया, उस प्लेट को, डिश को पेड़ से नीचे फेंक दिया। जब उसने पेड़ से वो प्लेट फेंकी और उसके टुकड़े टुकड़े हो गए तो वो खुशी से आवाजें निकालने लगा और खुशी से कूदने लगा। एक बात तो पक्की थी, स्पष्ट थी कि टोटो उस तरीके का पेट नहीं था जिसको हम ज़्यादा लंबे समय तक रख सकते थे।
मेरे ग्रैंडफादर ने भी यही बात रियलाइज की, हम कोई वेल टू डू फैमिली से नहीं थे, हम कोई ज़्यादा अमीर नहीं थे और हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे बार बार नुकसान होना प्लेटों का, डिशेस का, क्लोज कपड़ों का, कर्टन पर्दों का और वॉलपेपर्स का। इसलिए जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने उस टोंगा ड्राइवर को ढूंढा और टोटो को वापस उसे बेच दिया थ्री रुपीज में। उससे पांच रुपए में खरीदा था और तीन रुपए में उसे वापस दे दिया। टोटो इतना शरारती था कि उसको रखा नहीं जा सकता था। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये लेसन ख़त्म होता है। आई होप आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe to my channel. Thank you.